नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। आज आशिमा महाजन हिंदी लर्निंग चैनल पर लेकर आई है नई आशाएं हिंदी पाठमाला Class 6 के स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर नंबर 4 रक्तऔरहमाराशरीर। डॉ यतीश अग्रवाल जी द्वारा रचित ये लेख है। इजी एक्सप्लेनेशन, सॉल्व एक्सरसाइज और वर्कशीट आपको इस वीडियो में मिलेगी। पहले 3 चैप्टर अपलोड हो चुके हैं जिनका Link इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। Class 7 8 की बुक मेरे चैनल पर ऑलरेडी अपलोडेड है। क्लास 5 की बुक की डिमांड हो तो आप मुझे बता सकते हैं। आज का चैप्टर है रक्तऔरहमाराशरीर। आइए पाठ परिचय पढ़ लेते हैं। ये कॉम्पोजिशन ऑफ ब्लड है जिसमें आप पाठ में पढ़ेंगे प्लाज्मा के बारे में जो कि 55% है, येलो कलर का जो आपको दिखाई दे रहा है। फिर वाइट ब्लड सेल्स के बारे में, प्लेटलेट्स के बारे में पढ़ेंगे जो कि 4% होते हैं, वाइट कलर का जो आपको दिखाई दे रहा है। रेड ब्लड सेल्स जो कि 41% होते हैं। तो इन सब चीज़ों के बारे में आप आगे पढ़ेंगे, इसलिए आपको दिखाना ज़रूरी था। पाठ परिचय। पौष्टिक एवं संतुलित आहार की कमी से हमारा शरीर कई रोगों का शिकार हो जाता है। अगर हम बैलेंस डाइट नहीं खाएंगे, हेल्दी फूड नहीं खाएंगे तो हमें बहुत सारी बीमारियां लग सकती हैं, है ना। रोज़ पिज़्ज़ा खा के तो ज़िंदा नहीं रह सकते हम। उन्हीं में से एक है anaemia, यानी कि जो haemoglobin, यानी शरीर में रक्त की कमी। रक्त की संरचना क्या है, रक्त क्या काम करता है, रक्त की कमी से क्या-क्या परेशानियां होती हैं, आइए ये पाठ पढ़कर जानें। एक्चुअली इस पाठ में एक दिव्या नाम की लड़की है जिसे anaemia की बीमारी हो गई है। तो ये पूरा पाठ anaemia होने के कारण से लेकर anaemia से बचने के लिए क्या-क्या खाना चाहिए, इससे बचा कैसे जा सकता है और रक्त में मौजूद जो सफ़ेद कण है वो क्या कार्य करते हैं, रक्त को रोकने के लिए क्या प्रोसीजर है, ब्लड बैंक में रक्तदान देने से क्या लाभ है, इन सारी चीज़ों के बारे में आप आज इस पाठ में पढ़ेंगे। ठीक है, लो लेवल ऑफ आरबीसी, ठीक है, वो मेल्स में कितना होता है, 14 से 18 के बीच में, और फीमेल में 12 से 16 के बीच में haemoglobin. ओके, दिव्या अनिल की छोटी बहन है। यूं तो वह शुरू से ही कमजोर है, लेकिन उधर कुछ दिनों से उसे हर समय थकान महसूस होती रहती है। यानी कि दिव्या है और अनिल है, दो भाई बहन है, तो अनिल की छोटी बहन का नाम है दिव्या। वैसे तो वो वैसे ही कमज़ोर है, लेकिन कुछ दिनों से ना उसे कुछ ज़्यादा ही थकावट महसूस हो रही है, मन किसी काम में नहीं लगता, भूख भी पहले से कम हो गई है। अस्पताल में उसे डॉक्टर ने देखा तो कहा, लगता है दिव्या के शरीर में रक्त की कमी हो गई है, जांच कराकर देखते हैं, एक टेस्ट करवा लेते हैं, डॉक्टर ने बोला। ये कहकर उन्होंने दिव्या को रक्त की जांच के लिए पास के एक कमरे में भेज दिया। वहां अनिल को अपनी ही जान पहचान की डॉक्टर दीदी दिखाई दी, यानी कि उसका भाई जो था वो एक डॉक्टर लेडी को जानता था।
और वो उसकी दीदी ही थी। डॉक्टर दीदी ने कहा, कहो अनिल, कैसे आना हुआ? अनिल ने बताया, डॉक्टर साहब ने दिव्या को खून की जांच के लिए आपके पास भेजा है। इतना सुनते ही डॉक्टर दीदी ने दिव्या की उंगली से रक्त की कुछ बूंदें निकालकर एक छोटी सी शीशी में डाल दी और स्लाइड पर लगा दी। स्लाइड आपको पता है ग्लास होता है एक, जिसमें माइक्रोस्कोप से हम देखते हैं। फिर अनिल से बोली, अनिल तुम कल अस्पताल से रिपोर्ट ले जाना। अगले दिन अस्पताल पहुंचकर अनिल ने डॉक्टर दीदी के कमरे के दरवाजे पर दस्तक दी। भीतर से आवाज आई, आ जाओ। अनिल ने कमरे में प्रवेश किया तो पाया डॉक्टर दीदी सूक्ष्मदर्शी द्वारा यानी कि माइक्रोस्कोप द्वारा एक स्लाइड की जांच कर रही थी। दीदी के इशारे से वह पास पड़ी एक कुर्सी पर बैठ गया। दीदी ने इशारा कर दिया कि इधर बैठ जाओ। स्लाइड की जांच पूरी होने पर डॉक्टर दीदी ने साबुन से हाथ धोए और तौलिए से पोंछती हुई बोली, अनिल दिव्या को anaemia है, चिंता की बात नहीं, कुछ दिन दवा लेगी तो ठीक हो जाएगी। अब anaemia मतलब खून की कमी है, तो खून की कमी से बीमारी होती है, उसका नाम है anaemia. अनिल के मन में जिज्ञासा हुई, कुछ जानने की इच्छा हुई। वह बोला, दीदी एक सवाल पूछूं? हाँ हाँ क्यों नहीं, डॉक्टर दीदी ने कहा। anaemia से आपका क्या मतलब है दीदी? उसने पूछा। यह जानने के लिए तुम्हें रक्त के बारे में जानना होगा, डॉक्टर दीदी ने कहा। फिर बोली, अनिल देखने में रक्त लाल द्रव के समान दिखता है। द्रव मतलब तरल पदार्थ, लिक्विड, ओके। किंतु इसे सूक्ष्मदर्शी द्वारा देखें, यानी कि अगर माइक्रोस्कोप से देखेंगे तो ये भानुमति के पिटारे से कम नहीं है, यानी कि वो पिटारा जिसमें अजीबोगरीब चीजें रखी होती हैं। मोटे तौर पर इसके दो भाग होते हैं, एक भाग वह जो तरल है, लिक्विड, ठीक है, जिसे हम प्लाज्मा कहते हैं। प्लाज्मा ब्लड का 55%, ओके, और liquid portion of blood carry salt and उसके बाद <clears throat> एक भाग वह जो तरल है जिसे हम प्लाज्मा कहते हैं, दूसरा वह जिसमें छोटे बड़े कई तरह के कण होते हैं, कुछ लाल, कुछ सफेद और कुछ ऐसे जिनका कोई रंग नहीं होता, उन्हें प्लेटलेट्स कहते हैं। ये कण प्लाज्मा में तैरते रहते हैं और इनका काम क्या होता है? To stop bleeding. ये कण प्लाज्मा में तैरते रहते हैं। इतना कहकर डॉक्टर दीदी ने सूक्ष्मदर्शी के नीचे एक स्लाइड लगाई, उसे फोकस किया और बोली, देखो अनिल, सूक्ष्मदर्शी द्वारा जो कण तुम्हें दिखाई दे रहे हैं वे हैं लाल रक्त कण, red blood cells. Okay, red blood cells आपको बताए थे, ब्लड सेल तीन तरह के हैं, red blood cell, white blood cell and platelets. Slide देख मानो आश्चर्य से उछल पड़ा था अनिल। रक्त की एक बूंद में इतने सारे कण, इसकी तो वह कल्पना भी नहीं कर सकता था। वह बोला, इन्हें देखकर तो ऐसा लग रहा है मानो बहुत सी छोटी छोटी बालूशाही रख दी हो, मतलब मिठाई रख दी हो। हाँ, दीदी बोली, लाल रक्तकण बनावट में बालूशाही की तरह ही होते हैं, गोल और दोनों तरफ अवतल यानी बीच में दबे हुए।
अवतल का मतलब क्या होता है? जो बीच में धस जाता है, राइट, प्रेस किया हुआ जैसे बोलते हो। रक्त की एक बूंद में इनकी संख्या लाखों में होती है। यदि हम एक मिलीलीटर यानी कि ट्वेंटी ड्रॉप्स एस्टिमेट कर लो रक्त ले तो उसमें हमें चालीस से पचपन लाख लाल रक्त कण मिलेंगे। इनके कारण ही हमें रक्त लाल रंग का नजर आता है। ये कण शरीर के लिए दिन रात काम करते हैं। सांस लेने पर साफ हवा से जो ऑक्सीजन तुम प्राप्त करते हो उसे शरीर के हर हिस्से में पहुंचाने का काम इन कणों का ही है। इनका जीवन काल लगभग चार महीने होता है। चार महीने के होते होते ये नष्ट हो जाते हैं, लेकिन एक साथ नहीं, धीरे धीरे, कुछ आज कुछ कल कुछ उससे अगले दिन, तब तो कुछ ही महीनों में ये समाप्त हो जाते होंगे, अनिल ने कहा। ये सुनकर डॉक्टर दीदी मुस्कुरा उठी, बोली ये नहीं, ऐसा नहीं होता। शरीर में हर समय नए लाल रक्तकण बनते रहते हैं जो नष्ट कणों का स्थान ले लेते हैं। हड्डियों के बीच के भाग मज्जा में ऐसे बहुत से कारखाने होते हैं। मज्जा, मज्जा मतलब बोन मैरो, ओके, जिसका काम होता है स्टेम सेल्स बनाना। ऐसे बहुत से कारखाने होते हैं जो रक्त कणों के, ब्लड सेल के निर्माण कार्य में लगे रहते हैं। इनके लिए इन कारखानों को प्रोटीन, लोह तत्व यानी कि आयरन और विटामिन रूपी कच्चे माल की जरूरत होती है। ये कच्चा माल कारखानों में तभी पहुंच पाता है जब तुम उपयुक्त मात्रा में पौष्टिक आहार लेते हो। हरी सब्जी, फल, दूध, अंडा और मांस में ये तत्व उपयुक्त मात्रा में होते हैं। यदि कोई व्यक्ति उचित आहार ग्रहण नहीं करता तो इन कारखानों को आवश्यकता अनुसार कच्चा माल नहीं मिल पाता। नतीजा ये होता है कि लाल रक्त कण बन नहीं पाते, रक्त में इनकी कमी हो जाती है। लाल कणों की इसी कमी को कहते हैं आरबीसी anaemia. ओके, तो क्या संतुलित आहार, बैलेंस डाइट लेने मात्र से हम anaemia से बचे रह सकते हैं? अनिल ने सवाल किया। दीदी बोली हाँ, ये कहना काफी हद तक सही होगा। यो तो anaemia बहुत से कारणों से हो सकता है, किंतु हमारे देश में इसका सबसे बड़ा कारण है बैलेंस डाइट की कमी, पौष्टिक आहार की कमी, हेल्दी फूड की कमी। इसके अलावा इस रोग का एक और बड़ा कारण है पेट में कीड़ों का हो जाना। ये कीड़े प्राय कैसे हो जाते हैं? दूषित जल, गंदा जल, खाद्य पदार्थों द्वारा हमारे शरीर में प्रवेश करते हैं। अतः इनसे बचने के लिए आवश्यक है हम पूरी सफाई से बनाए गए खाद्य पदार्थ ही ग्रहण करें, यानी कि घर का खाना खाएं। भोजन करने से पहले अच्छी तरह से हाथ धो ले, साफ पानी पिए। और हाँ अनिल, एक किस्म के कीड़े भी हैं जिनके अंडे जमीन की ऊपरी सतह में पाए जाते हैं। इन अंडों से उत्पन्न हुए लार्वे त्वचा के रास्ते शरीर में प्रवेश कर आंतों में अपना घर बना लेते हैं। इनसे बचने का सहज उपाय है कि शौच के लिए हम शौचालय का ही प्रयोग करें और इधर उधर नंगे पैर ना घूमें। दीदी, ये तो बहुत ही महत्वपूर्ण बात बताई आपने, अनिल बोला। वह पल भर सोच में डूबा रहा। दीदी ने आगे बताया, रक्त में सफेद रक्तकण डब्ल्यूबीसी व्हाइट ब्लड सेल वास्तव में हमारे शरीर के वीर सिपाही हैं। जब रोगाणु शरीर पर धावा बोलने की कोशिश करते हैं तो सफेद रक्तकण उनसे डट के मुकाबला करते हैं और यहाँ तक संभव हो पाता है रोगाणुओं को भीतर घर करने ही नहीं देते। बस अगर मैं शॉर्ट करके बताऊं तो मान लो वे बहुत से रोगों से हमारी रक्षा करते हैं।
दीदी, आपने जो प्लेटलेट्स की बात कही थी वे क्या करते हैं? अनिल ने पूछा। प्लेटलेट कणों का काम है चोट लगने पर रक्त की जमाव क्रिया में मदद करना। रक्त के तरल भाग में प्लाज्मा एक विशेष किस्म की प्रोटीन होती है जो रक्तवाहिका वेन्स की कटी फटी दीवार में मकड़ी के जाले के समान एक जाला बुन देती बुन देती है। प्लेटलेट कण इस जाले से चिपक जाते हैं और इस तरह दीवार में आई दरार भर जाती है, जिससे रक्त बाहर निकलना बंद हो जाता है, यानी कि to stop the bleeding. Anil बोला, दीदी लेकिन घाव गहरा हो तब तो खून बहता ही चला जाता है। हाँ, ऐसे समय में हम उस व्यक्ति को जल्दी से डॉक्टर के पास ले जाना चाहिए। ज़रूरत समझने पर ऐसी स्थिति से निपटने के लिए कुछ टांके भी लगाने पड़ सकते हैं, किंतु डॉक्टर के पास पहुंचने तक के समय में चोट के स्थान पर कसकर एक साफ कपड़ा बांध देना चाहिए। दबाव पड़ने से रक्त का बहना कम हो जाता है, जो उस व्यक्ति के लिए काफ़ी लाभप्रद सिद्ध हो सकता है। हाँ, अगर बहुत अधिक रक्त बह जाए तो उसे खून चढ़ाने की ज़रूरत भी पड़ सकती है। दीदी ने समझाते हुए कहा, अलर्ट कर दिया। आपको ब्लड ग्रुप के बारे में तो पता ही होगा। ए ब्लड ग्रुप होता है, बी होता है, ए बी होता है, ओ होता है, A positive, B positive negative, A B positive negative, O positive negative, है ना। अनिल, आपकी एल्मेनेक स्कूल डायरी में भी भरवाया जाता है, आपसे ब्लड ग्रुप लिखिए। ओके, वहाँ आप कॉलम कई बार खाली छोड़ देते हैं तो वहाँ भरा ज़रूर कीजिए। अनिल ने कहा कि ऐसे समय में किसी भी व्यक्ति का खून काम आ सकता है। दीदी बोली, अनिल, हर किसी का खून एक सा नहीं होता। कुछ विशेष गुणों के आधार पर रक्त को चार मुख्य वर्गों में बांट दिया गया है। जरूरतमंद व्यक्ति के रक्त समूह की जांच करने के बाद उसे उसी रक्त समूह का रक्त चढ़ाया जाता है। अगर ए पॉजिटिव वाला है तो उसे ए पॉजिटिव का ही चढ़ेगा। लेकिन यदि लेकिन यदि जरूरत के समय उस रक्त समूह का कोई व्यक्ति मिले ही नहीं तब? अनिल ने पूछा। ऐसी आपात स्थिति के लिए ब्लड बैंक बनाए गए हैं। प्राय हर बड़े अस्पताल में इस तरह के बैंक होते हैं। यहाँ सभी किस्म के रक्त समूह का रक्त तैयार रखा जाता है, किंतु इन ब्लड बैंकों में रक्त का भंडार सुरक्षित रहे इसके लिए ज़रूरी क्या है? हर हम समय समय पर रक्तदान करते रहें। दीदी ने कहा। क्या मैं भी रक्तदान कर सकता हूँ? अनिल ने पूछा। नहीं, अभी तुम छोटे हो, अठारह वर्ष से अधिक उम्र के स्वस्थ व्यक्ति ही रक्तदान कर सकते हैं। एक समय में उनसे लगभग तीन सौ मिलीलीटर रक्त ही लिया जाता है, ज़ीरो पॉइंट थ्री लीटर यानी कि वन यूनिट ब्लड। प्राय ये समझा जाता है कि रक्तदान करने से कमजोरी हो जाएगी, किंतु ये विचार बिल्कुल निराधार है, इसका कोई आधार ही नहीं है, बेस ही नहीं है, बेबुनियाद बात है ये। हमारा शरीर इतना रक्त तो कुछ ही दिनों में बना लेता है। वैसे भी शरीर में लगभग पाँच लीटर खून होता है। इसमें से यदि कुछ रक्त किसी ज़रूरतमंद व्यक्ति के लिए जीवनदान बन जाए तो इससे बड़ी बात क्या होगी। दीदी समझाती हुई बोली। फिर तो बड़ा होने पर मैं नियमित रूप से यानी कि रूटीन में रक्तदान किया करूंगा, अनिल ने कहा। शाबाश अनिल, डॉक्टर दीदी ने अनिल की पीठ थपथपाते हुए कहा।
तो ये था डॉक्टर यतीश अग्रवाल, जो कि जाने माने चिकित्सक हैं और उनका जन्म 20 जून उन्नीस सौ उनसठ को बरेली में हुआ था। तो इन्होंने ये जो पाठ लिखा है हमें जानकारी देने के लिए, आई होप ये सब बच्चों के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहा हो। तो अब हमारे बच्चे पौष्टिक आहार खाएंगे और संतुलित आहार खाएंगे, बाहर का फास्ट फूड गर्मियों में बिल्कुल भी नहीं खाएंगे। ओके, तो रक्तऔरहमाराशरीर अगर आपको चैप्टर समझ में आया हो तो दोस्तों के साथ फटाफट से शेयर कर दीजिए, लाइक का बटन प्रेस किए बिना बिल्कुल मत जाना, और अगर सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो फटाफट से सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन हिट कर दीजिए। पहला क्वेश्चन है आपके पास मौखिक में, अनिल दिव्या को अस्पताल क्यों ले गया? तो बताइए, क्योंकि पहले आप पूरी लाइन लिखिएगा, अनिल दिव्या को अस्पताल इसलिए ले गया क्योंकि उसकी भूख पहले से कम हो गई थी। डॉक्टर दीदी ने रक्त को भानुमति का पिटारा क्यों कहा? क्योंकि उसमें असंख्य रक्तकण पाए जाते हैं। स्लाइड देखकर अनिल उछल क्यों पड़ा? क्योंकि उसमें उसे रक्त की एक बूंद में ढेर सारे कण नजर आए। रक्त लाल रंग का क्यों नजर आता है? यदि हम एक मिलीलीटर रक्त ले ले तो उसमें हमें चालीस से पचास, चालीस से पचपन लाख रक्तकण मिलेंगे। इनके कारण हमें रक्त लाल रंग का नजर आता है। लाल रक्तकण काम क्या करते हैं? शरीर के लिए दिन रात काम करते हैं। ये सांस लेने पर साफ हवा से जो ऑक्सीजन हम प्राप्त करते हैं उसे शरीर के हर हिस्से में पहुंचाने का काम इन कणों का ही है। ठीक है, चलिए आगे लिखित। लिखित में पहला क्वेश्चन है, दिव्या को क्या बीमारी थी? तो दिव्या को anaemia की बीमारी थी। anaemia होने के क्या कारण है बच्चों? हमारे देश में सबसे बड़ा कारण है पौष्टिक आहार की कमी। anaemia से बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए? हरी सब्जियां खानी चाहिए, फल खाने चाहिए, दूध, अंडा, मांस, मतलब सारा पौष्टिक आहार खाना चाहिए। ओके, उसके बाद नेक्स्ट है आपके सामने, इन तीन क्वेश्चनों के आंसर के बाद आगे आपको क्वेश्चन दिया गया है, पेट में कीड़े क्यों हो जाते हैं और इनसे कैसे बचा जा सकता है। ये सारा क्वेश्चन आपको रिटर्न में यहाँ पर दे दिया गया है। ठीक है बेटा, आप यहाँ से देख सकते हैं, अपनी कॉपी पे नोट कर सकते हैं, दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। ओके, और कुछ समझ में ना आए तो कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हैं। उसके बाद है, रक्त में मौजूद सफ़ेद कण क्या कार्य करते हैं? तो रक्त में मौजूद सफ़ेद कण, जब रोगाणु शरीर पे हल्ला बोलेंगे, धावा बोलेंगे तो सफ़ेद रक्तकण हमें बचा लेंगे ना, मुकाबला करेंगे उनका। ब्लड बैंक में रक्तदान करने से क्या लाभ है? ब्लड बैंक में रक्तदान करने से ज़रूरतमंद व्यक्ति को जीवन मिलता है। गहरी चोट से बहते रक्त को रोकने के लिए क्या करना चाहिए? तो चोट लगने पर हमें प्लेटलेट कणों का काम क्या होता है? जमाव क्रिया में मदद करना। तो ये सारा आप प्रोसीजर लिख देंगे। पहला क्वेश्चन था, शरीर के वीर सिपाही किन्हें कहा गया? तो सफेद रक्त कणों को। दूसरा है, रक्तदान कौन कर सकता है? अठारह वर्ष से अधिक उम्र का स्वस्थ व्यक्ति। हमारे शरीर के हर हिस्से में शुद्ध वायु से प्राप्त ऑक्सीजन कौन पहुंचाता है? लाल रक्तकण। गद्यांश पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं, तो मैंने क ख ग ऊपर ही लिख दिए हैं। शरीर में कौन से नए कण हर समय बनते रहते हैं? तो नए रक्त, लाल रक्तकण।
रक्त कणों का निर्माण होता कहाँ है? हड्डियों के बीच का भाग मज्जा में। रक्त कणों उपयुक्त मात्रा में पौष्टिक आहार खाना क्यों जरूरी है? मैंने थोड़ा चेंज कर दिया है, जब तुम की जगह हम कर दिया है। जब हम उपयुक्त मात्रा में पौष्टिक आहार लेते हैं तब हमारे शरीर के सभी अंग ठीक से काम कर पाते हैं। फल, दूध, अंडा और मांस में कौन से तत्व उपयुक्त मात्रा में मौजूद है? पौष्टिक तत्व, ठीक है। बड़ा होने पर मैं नियमित रूप से रक्तदान किया करूंगा, अनिल ने ऐसा निर्णय क्यों लिया? रक्तदान करके किसी का जीवन बचाना मानवता है, इस विषय पर अपने विचार लिखिए। इन दोनों प्रश्नों के उत्तर आपको यहाँ मिल जाएंगे। तो सोचिए और लिखिए का क्वेश्चन आपका मिस हो गया है, कोई प्रॉब्लम नहीं, मैं आपको बोल के बता देती हूँ। बड़ा होने पर मैं नियमित रूप से रक्तदान किया करूंगा, अनिल ने ऐसा निर्णय क्यों लिया? तो बच्चों, रक्तदान द्वारा हम किसी व्यक्ति को जीवन दान दे सकते हैं, इसलिए अनिल ने निर्णय लिया कि बड़ा होने पर वह नियमित रूप से रक्तदान करेगा, ठीक है। रक्तदान करके किसी का जीवन बचाना मानवता है, इस विषय पर अपने विचार लिखिए। रक्तदान से बड़ा कोई और दान नहीं है। अगर हम थोड़ा सा रक्तदान करके किसी का जीवन बचाते हैं तो उससे बढ़कर परोपकार की और कोई बात नहीं हो सकती, ठीक है। आप अपने शब्दों में भी लिख सकते हैं। भाषा बोध है, वी और उप उपसर्ग लगाकर शब्द बनाने हैं, तो ये वी लगाकर विदेश, विमान, ये सब बना दिया, उप लगाकर उपवन, उपचार लगा दिया, ठीक है। संयुक्त अक्षरों से दो दो शब्द बनाइए। त्व, ममत्व, निजत्व, स्थ, स्थानीय, स्थायित्व, त, भक्त, रक्त, स्म, भस्म, रस्म, ष्ट, कष्ट, दुष्ट, ध्य, विद्या, उद्यम। संधि कीजिए, रोग प्लस अनु, रोगाणु, शोच प्लस आलय, शौचालय। इसी प्रकार बाकी सारे एग्जाम्पल सामने आपको करके दे दिए। समस्त पदों का विग्रह करना है। रक्तदान, रक्त के लिए दान, रक्तकण, रक्त के कण, जीवन दान, जीवन के लिए दान, लोह तत्व, लोहा रूपी तत्व, रक्त समूह, रक्त का समूह, रक्तवाहिका, रक्त की वाहिका। ओके, क्वेश्चन नंबर फाइव में रेखांकित पदों पे ध्यान देना है आपको। वह पल भर सोच में डूबा रहा, पल भर, ठीक है, टाइम की बात हो रही है, तो ये सब क्या है? क्रिया विशेषण। तो निम्नलिखित वाक्यों में क्रिया विशेषण शब्दों के नीचे रेखा खींचनी है, उनके भेद बताने हैं। वह सावधानी पूर्वक कदम बढ़ा रहा था, सावधानी पूर्वक, अलर्ट होके, यानी कि कार्य करने का तरीका है, एडवर्ब ऑफ मैनर, रीतिवाचक हो गया। उसने बहुत कम खाया, एडवर्ब ऑफ क्वांटिटी, यानी कि परिमाणवाचक। अगर आपको क्रिया विशेषण की वीडियो देखनी है तो मेरे चैनल पर अव्यय की वीडियो जो है वो बहुत सारे उदाहरणों के साथ मैंने बहुत अच्छे से समझा रखा है, उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको दे दूंगी, ठीक है। नीरा बाहर बैठी आसमान निहार रही है, बाहर मतलब एडवर्ब ऑफ प्लेस, स्थानवाचक हो गया। वह अचानक सामने आ खड़ा हुआ, स्थानवाचक। परसों मेरे स्कूल की छुट्टी है, वैसे यहाँ पर अचानक अंडरलाइन होना चाहिए था, और अचानक का मतलब फिर कार्य करने का तरीका रीतिवाचक कर लीजिएगा इसको, ठीक है।
अचानक को अंडरलाइन कर लो, रीतिवाचक है। <clears throat> उसके बाद परसों मेरे स्कूल की छुट्टी है, परसों को अंडरलाइन करेंगे, कालवाचक, ठीक है। मुहावरों का वाक्य प्रयोग करना है आपको। दस्तक देना, धावा बोलना, पीठ ठोकना, घर करना, इन सारे मुहावरों के वाक्य प्रयोग आपको इस पेज पे मिल जाएंगे। तो कुल मिलाकर आपका रक्तऔरहमाराशरीर का चैप्टर, आपकी बुक वाला हिस्सा कंप्लीट हो गया है। अगर आपके स्कूल में अलग से कोई वर्कशीट लगी हुई है तो उस वर्कशीट को भी मैं अगले पेज पर आपको समझाने जा रही हूँ, देख लीजिए। anaemia के क्या लक्षण होते हैं, Worksheet 4 page number 9 and 10। Okay, तो anaemia के लक्षण लिखे गए हैं। हर समय थकान महसूस होना, मन किसी काम में ना लगना, भूख कम लगना, शरीर का कमजोर होना। anaemia हो जाने के क्या कारण है ये लिख दिया है। रक्तदान क्यों करना चाहिए वो भी आपको अगले पेज पे मिल जाएगा। निम्नलिखित पंक्ति को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं। ये कथन किसका है? ये कथन डॉक्टर दीदी का था। रक्त को भानुमति का पिटारा क्यों कहा जाता है? जिस प्रकार भानुमति के पिटारे के अंदर छोटे से छिद्र द्वारा बहुत कम नजर आता है, उसी तरह रक्त की एक बूंद में अनेक कण समाहित रहते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वाक्य बनाकर अर्थ स्पष्ट करने है। द्रव, ये द्रव पदार्थ है। द्रव्य, हीरा ठोस द्रव्य होता है। समान, राम और राजम पढ़ाई में एक समान है, मतलब बराबर है। सामान, मुझे बाजार से बहुत सा सामान लाना है। स्प संयुक्त अक्षर, स्पर्श स्पर्धा, द प्रसिद्ध शुद्ध, ख्य ख्याति प्रख्यात, स्म स्मृति स्मरण। उपसर्ग प्रत्यय अलग करने हैं, आवश्यक अवश्य प्लस अक, नियमित नियम प्लस इत, पौष्टिक पुष्ट प्लस टिक, सुरक्षा प्लस इत, निर प्लस आधार, उप प्लस योग। क्रिया विशेष शब्दों को रेखांकित कीजिए, तो मैंने रेखांकित कर दिए हैं। रक्तदान शिविर लगने की सूचना पढ़कर दो महिलाओं के बीच एक काल्पनिक संवाद लिखना है। अगले पेज पे आपको रिटर्न में संवाद मिल जाएगा। तो आई होप ये चैप्टर आपको अच्छे से समझ में आ गया हो। लाइक किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा, ये संवाद पढ़ लीजिए। बाकी जल्दी ही मिलते हैं आपके चैप्टर 5 के साथ। Till then good bye. Please like the video.